Hello friends, welcome to my channel. आप देख रहे हैं Gul Stitching. आज की इस वीडियो में हम कुर्ती के दामन में गुम सिलाई के साथ सटल लेस लगाने का बहुत आसान तरीका आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए देखते हैं हमने इसको लगाया किस तरह है। देखिए, कपड़े की हम रॉन्ग साइड नीचे रखेंगे और राइट साइड ऊपर रखेंगे। राइट साइड में कपड़े को फोल्ड करना है। तो हमने डेढ़ इंच इसमें सिलाई मार्जिन लिया है। पहले उसको हमें हाफ़ इंच फोल्ड करना है और फिर हाफ़ इंच फोल्ड करके हमने इसको प्रेस के साथ सेट कर लिया है। अब हमें ये लेस लेनी है और लेस की जो राइट साइड है वो नीचे रखनी है और इसकी रॉन्ग साइड ऊपर रखनी है इस तरह से। और जितनी हमें इस लेस को शो करना है इतना हम उसको सेट करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो हमें नीचे के कपड़े को और ऊपर के कपड़े को बिल्कुल भी खींचना नहीं है, बहुत आराम से हम इसको सिलाई लगाएंगे इस तरह से। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को क्लिक कर दें जिससे हमारी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो देखिए, इस तरह से हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। और इसको कट कर देंगे। अब इसको नीचे की साइड कपड़े को फोल्ड कर लेंगे और इसको हम अपनी दूसरी सिलाई लगाएंगे। अगर आप बिगनर्स हैं तो आप यहाँ पर प्रेस से पहले कपड़े को सेट कर लें जिससे हमारी सभी सिलाइयाँ सही से बैठ जाएं। यहाँ हमारा कपड़ा ठीक से सेट हो जाएगा अगर हम इसको यहाँ पर प्रेस कर लेंगे। लेकिन अगर आप एक्सपर्ट हैं तो आप इसको आसानी से ये सिलाई लगा सकते हैं। हमें यहाँ पर नीचे वाले कपड़े को खींचते हुए सिलाई लगानी है जिससे हमारे नीचे के कपड़े में झोल नहीं आए। अब इसको कट कर लेंगे। देखिए कितनी फिनिशिंग से हमारी ये लेस लग चुकी है। I hope video आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.